चलिए फिर से स्वागत है आपका Akashi academy में, बने रहिए मेरे साथ, मैं भी हूं आपके साथ। जी हाँ दोस्तों, आज जिस बिंदु पर बात करने जा रहे हैं वो बिंदु है दिगंत भाग टू गद्य खंड, अर्थात जो है ना पाठ नौ गजानन गजानन माधव मुक्ति बोध, इनके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं इनका जो अश्लील जो है ना चित्र, और आइए इनके जो है ना जीवन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ये कैसे अपने जीवन को व्यतीत किए हुए हैं। तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है जन्म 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 13 नवंबर 1917 को हुआ है। निधन मतलब मृत्यु 11 सितंबर 1964 में हुआ है। जन्म स्थान अर्थात इनका जन्म किस स्थान पर हुआ है, तो श्योपुर ग्वालियर अर्थात मध्य प्रदेश में यह जगह है, वहाँ पर इनका जन्म हुआ है। अब बात आती है इनके जो है ना माता पिता की। माता पिता अर्थात पार्वती बाई इनकी माता है और जो है ना माधव राज मुक्तिबोध इनके पिताजी हैं। आइए बात करते हैं शिक्षा। तो शिक्षा ये कहाँ से प्राप्त किए हैं शिक्षा, तो उज्जैन, विदिशा, अमझरा और क्या ना सरदारपुर आदि स्थानों पर प्रारंभिक शिक्षा ये प्राप्त किए हैं, जो शुरुआती शिक्षा कहते हैं। और 1930 में जो है ना उज्जैन के माधव कॉलेज से ग्वालियर बोर्ड की जो है ना मिडिल परीक्षा में असफल हो गए। जो मिडिल अर्थात जो आठवीं की जो परीक्षा थी उसमें जो है ना ये क्या हो गए, असफल रह गए। पुनः 1931 में सफलता प्राप्त किए और 1935 में माधव कॉलेज से इंटरमीडिएट किए। 1937 में इंदौर के जो है ना होलकर कॉलेज से बीए में असफल रहे। देखिए लक्ष्य जो है ना कैसे ये अपना आ, बदले हुए हैं। ये बीए में क्या रहे हैं तो सफल रहे हैं। पुनः जो है ना 1938 में सफलता प्राप्त किए। उन्नीस सौ तिरपन में जो है ना नागपुर विश्वविद्यालय से हिंदी में एमए किए। इस तरह की बात आ रही है इनके जीवन में। असफलता और सफलता एक टारगेट होती है। यहाँ पर वृत्ति यानी मनो जो है ना कार्य जो होता है, मनो मनोकार्य, मन की इच्छा, मन की कार्य, वहीं पर वृत्ति है। 20 वर्ष की छोटी उम्र में क्या है ना वडनगर मिडिल स्कूल से मास्टरी आरंभ किए। उसके बाद कहते हैं उसके बाद जो है ना सुजालपुर, उज्जैन जो है ना कोलकाता, इंदौर, मुंबई, बेंगलोर, बनारस, जबलपुर आदि स्थानों पर भिन्न भिन्न नौकरियां जो है ना मास्टरी से वायुसेना, पत्रकारिता से पार्टी तक क्या ना 1948 में नागपुर आए। कब आए तो 1948 में ये नागपुर में आए। नागपुर के जो है ना प्रकाशन तथा सूचना विभाग में पत्रकार के रूप में अक्टूबर 1948 में सितंबर 1965 तक रहे। कहाँ? जो अक्टूबर 1948 से सितंबर जो है ना, सितंबर कब तक कह रहे हैं यहाँ पर अक्टूबर 1948 से सितंबर 1965 तक रहे। फिर नागपुर में रेडियो के जो है ना हिंदी प्रादेशिक सूचना विभाग में अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन से अक्टूबर 1956 तक रहे। उसके बाद में 1956 में ही नागपुर से निकलने वाले पत्र नया खून का संपादन किए। आगे बढ़ते हैं, क्या कहते हैं ये, और उन्नीस सौ अंठावन में नया खून से मुक्त हो गए। अंततः उन्नीस सौ अंठावन से दिग्विजय क्या नाम महाविद्यालय न राज राजनाद गांव में प्रधा प्रधानाध्यापक पद पर सुशोभित हुए। उसके बाद में आता है अभिरुचि। रुचि क्या था इनका? अध्ययन अध्यापन यानी पढ़ना पढ़ाना, लेखन पत्रकारिता कारिता, राजनीति, नियमित अनियमित व्यवस्था के बीच, अर्थात ये सब चीज में अपने मन को ढले हुए हुए है। कृतियाँ, इनके कृति क्या है? तार सप्तक के एक कवि, चांद मुंह चांद का मुंह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल, इस तरह की बहुत सारे जो है ना इनके जो है ना यहाँ पर देखने को मिल रही है कृतियाँ। और इस तरह से इनकी कृतियाँ हैं। और ये कृतियाँ के लास्ट जो है ना बिंदु क्या कहता हुआ है, यहाँ पर लास्ट बिंदु क्या कहता है, यहाँ पर मुक्ति बोध क्या ना रचनावली और क्या है ना छह खंडों में, हाँ नेमी चंद्र जैन के जो है ना संपादन में राजकमल प्रकाशन से प्रकाशित हुआ। जी हाँ, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं इनके जो है ना कविता के बारे में। ये अपनी कविता के माध्यम से, पंक्ति के माध्यम से क्या बताना चाहते हैं। चलिए यहाँ पर देखने को मिल रहा है Jan Jan Ka chehra ek, जिसको जो है ना गजानन माधव मुक्ति बोध जो रचे हुए हैं, उन्हीं के जो पंक्ति के माध्यम से क्या बताना चाहते हैं, वह पंक्ति क्या है, ये क्या कहना चाहते हैं। यहाँ पर यह अपने इस पंक्ति के माध्यम से पीड़ित और संघर्षशील जो है ना जनता का जो अपने मनो मनोवचित क्या ना अधिकारों के लिए कर्मत है, उसी का चित्र ये क्या ना प्रस्तुत करते हैं, बताना चाहते हैं। चलिए आइए बात करते हैं आगे क्या कहना चाहते हैं। चाहे जिस देश का प्रांतपुर का हो, Jan Jan Ka chehra ek, कहते हैं वो किसी क्षेत्र का हो, कोई भी इंसान चाहे किसी भी क्षेत्र का हो, ठीक है ना, किसी भी प्रांत का हो, पर क्या है ना वह जनता का चेहरा एक होना चाहिए, उनमें जो है ना सत्य होना चाहिए, काम के प्रति सचेत होना चाहिए उनको। आगे क्या कहते हैं, एशिया की, यूरोप की, अमेरिका की गलियों की धूप एक है, अर्थात सभी जगहों को बताए हुए हैं कि चाहे वो कोई भी देश हो, कोई भी गली हो, सब जगह की जो धूप क्या होती है तो एक होती है, एक समान होती है। आगे क्या कहते हैं यहाँ पर, कष्ट दुख संताप की, क्या कहते हैं यहाँ पर कि कष्ट दुख संताप की चेहरों पर पड़ी हुई झुर्रियों का रूप एक, जोश में यो ताकत से बधी हुई मुट्ठियों का एक लक्ष्य, पृथ्वी के गोल चारों ओर के धरातल पर है जनता का दल एक, एक पक्ष। अर्थात क्या कहते हैं यहाँ पर देखने को मिल रहा है कष्ट दुख संताप की, अर्थात कष्ट दुख जो है ना बिल्कुल जो है ना दुखियों का ही है, संताप की है। संताप मतलब होता है दुखियों, बिल्कुल गरीब, वैसे दुखी जो वो अभाव में ग्रस्त हो, उस तरह को संताप कहते हैं। अर्थात कष्ट दुख संताप की, अर्थात कष्ट दुख किसको आता है? जो बिल्कुल अभावग्रस्त है। चेहरों पर पड़ी हुई झुर्रियाँ क्या न रूप भयानक भयावह स्थिति गरीबों की झलका रही है। जोश में यो ताकत से वह पावर से बधी हुई है, पर उसे आवश्यकता नहीं हो रही है कि किसी लक्ष्य को वह प्राप्त कर सके। मुट्ठियों का एक लक्ष्य, जो लक्ष्य जो टारगेट बनाए हुए है, मुट्ठियों में कसे हुए है, पर उस चीज़ को क्या ना अचीव नहीं कर पा रहे, उसको पा नहीं रहे, उसको पूरा नहीं कर पा रहे। पृथ्वी के गोल चारों ओर के धरातल, अर्थात पृथ्वी के जो ओर है, चारों तरफ जो धरातल है, जो तल है, उस वहाँ पर क्या है ना जनता का दल एक है। सब जगह जनता का जो दल है, जो समुदाय है, वह एक है, एक पक्ष है। पर क्या है ना उनके अंदर जो सोच है, वो थिंकिंग है, वह अलग अलग है। आगे क्या कहते हैं यहाँ पर, जलता हुआ लाल की भयानक सितारा एक, उदीप उद्दीपित उसका विकराल सा इशारा एक, गंगा में इरावती में मीनाम में अपार अकुलाती हुई, अर्थात थोड़ी सी पंक्ति को सरल बनाते हुए चलते हैं। क्या कहते हैं कि जलता हुआ लाल की भयानक सितारा एक, उद्दीपित उसका विकराल सा इशारा एक। कहते हैं कि जला हुआ, जलता हुआ लाल, अर्थात सूर्य भगवान जो है ना, भास्कर भगवान जलते हुए भयानक सितारा को एक रूप से सजाए हुए हैं। उद्दीपक, उनमें जो जोश है, जो उद्दीपक है, उसका विकराल जो है ना, विकराल रूप है, उसका जो ना संकेत, उसका इशारा भी एक है। आगे क्या कहते हैं कि गंगा में इरावती में मीना मीनाम में अपार अकुलाती हुई नील नदी अमेजन मिसरौ मिसौरी में वेदना से गाती हुई बहती बहाती हुई जिंदगी की धारा एक, प्यार का इशारा एक, क्रोध का दुधारा एक। अर्थात कहते हैं कवि यहाँ पर कि जो कुछ भी है, अर्थात चाहे वो गंगा हो, इरावती हो, मीनाम हो, सब कुछ हो, जिसमें अकुलाती हुई अपार शक्तियाँ है, पावर है, नील नदी हो, अमेजन मिसौरी हो, सब में वेदना है, सब में दाह है, सब में पीड़ा है, और उसका जो है ना हाहाकार, आवाज़ जो है ना बहती और बहाती हुई सब जाकर एक चीज़ में जाकर सम्मोहित हो जाती है, वह सागर है। वह सब कितना हो भी गरजता हुआ जाकर सम्मोहित हो जाता है, वह क्या है, सागर है। यहाँ कहते हैं कि प्यार का इशारा एक, क्रोध का दुधारा एक। चाहे प्यार से चाहे क्रोध से, सब जाके एक जगह सम्मोहित हो जाते हैं, वह सब एक हो जाते हैं। आइए बात करते हैं। पृथ्वी का प्रसार अपनी सेनाओं से किए हुए गिरफ्तार, गहरी काली छायाएं पसार कर जो है ना खड़े हुए शत्रु का काले से पहाड़ पर काला काला दुर्ग एक, जन शोषक शत्रु एक। यहाँ पर बताते हैं कि यहाँ पर क्या बताए हुए हैं कि पृथ्वी का प्रसार, पृथ्वी का जो प्रसार है, जो चारों तरफ फैले हुए है, अपनी सेनाओं से किए हुए गिरफ्तार, गहरी काली छाएं पसार कर। ये समझिए, ये दुनिया की सबसे ऊपर वाले परत जो है, दुनिया की आकाश है, वह एक छाया है। पृथ्वी जो है ना उसका छाया आकाश है। खड़े हुए शत्रु का काले से पहाड़ पर क्या है ना काला काला दुर्ग एक, वहाँ पर जो दिखाई दे रहा है वह काला काला क्या है, दुर्ग है। वह जन शोषक शत्रु एक, वह फिर भी जो है ना वह जो शोषक है, जो जनता है, वह शत्रु है, पर वह है क्या, एक है, एक समान है। वह कैसा दिख रहा है तो एक समान दिख रहा है। असामयी लाल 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 किरणों से अंधकार, चिरता सा मित्र का स्वर्ग एक। अर्थात जब वहाँ बादल या कोई चीज़ भी कला कला दिख रहा है, पर उस चीज़ को क्या करते हैं, सूरज चीर कर फाड़ कर क्या है ना अपने मायावी जाल, अपनी मायावी तीर से उस चीज़ को चीरता हुआ फाड़ता हुआ निकल जाता है। इस चीज़ को देखते हैं तो भी क्या है, वह एक है, वह क्या है, एक समान है। आगे क्या कहते हैं कि जन जन का मित्र एक, विराट प्रकाश एक, क्रांति की ज्वाला एक, धड़कते वक्षों में है सत का उजाला एक, लाख लाख पैरों की मोच में है वेदना का तार एक, हिये में हिम्मत का सितारा एक। अर्थात यहाँ पर बताते हैं कि जनताओं में जो मित्रता बनती है वह एक समान हो जाती है, चाहे कितना ही बड़ा विराट हो, बड़ा हो, प्रकाश भी एक है। क्रांतिकारी क्रांति जो है, जो वहाँ जो भरी हुई क्रांति है उसका ज्वाला भी क्या है, एक है न। धड़कते बक्षों में सत्य का उजाला एक है। जहाँ पर इस चीज़ का बात वहाँ पर धड़कता है, मचलता है और उस सत्य का भी उजाला क्या है तो एक है। कहते हैं आगे कवि कि लाख लाख पैरों की मोच में ये, कहते हैं कि लाख लाख पैरों की मोच में है वेदना का तार एक, यानी जिस प्रकार से लाखों लाखों पैर है उसमें समझो कि मोच आ गई है, उसमें चोट आ गई है और उस चोट की बदना वेदना जो है, पीड़ा है, वह तार के समान एक है। हिये में हिम्मत, दिल में हिम्मत होना चाहिए। सितारा भी क्या है ना एक है, चाहे जिस देश प्रांतपुर का हो, जन Jan Ka chehra ek, चाहे वो किसी दुनिया से किसी कोने का जनता क्यों ना हो, वह एक समान है। वहाँ का जो जनता क्या है एक समान है, उसका सोच एक समान है। आगे कहते हैं एशिया के, यूरोप के, अमेरिका के भिन्न भिन्न वास स्थान, भिन्न भिन्न रहने वाले वास स्थान है, अर्थात जहाँ जीव जंतु रहते हैं, भौगोलिक ऐतिहासिक बंधनों के बावजूद सभी और क्या ना हिंदुस्तान, सभी और हिंदुस्तान, अर्थात कहते हैं कि सभी जगह हिंदुस्तान है जहाँ पर जीव जंतु स्थान लिए हुए है। उस भौगोलिक दृष्टि से देखे या ऐतिहासिक दृष्टि से देखे, सब एक सूत्र में बंधे हुए हैं और वह हमारा हिंदुस्तान है, वो सभी हमारा हिंदुस्तान है। आगे क्या कहते हैं कवि, यानी सभी प्रकार से अपने जो है ना दुख दरिद्रों को एक समान बनाते हुए कवि नजर आ रहे हैं। सभी और बहनें हैं, सभी और भाई है, सभी और कन्हैया ने गाय चराए हैं। जिंदगी की मस्ती की अकुलाती भोर एक, बंसी की धुन सभी ओर एक। अर्थात कहते हैं कि सभी ओर बहनें हैं, यानी सभी ओर सोचे समझे तो बहनें हैं और भाई है, रिश्ते में कोई ना कोई बहन या तो भाई लगते हैं। सभी और कन्हैया की जो है ना मीठी मीठी आवाज़ें हैं और वह चराती हुई गाय की जो है ना लीला है, जिंदगी की मस्ती याद आती है और अकुलाती भोर एक जो है ना सुबह की और बंसी की धुन वहीं याद आती है। अर्थात सभी जगह एक समान दिखाई पड़ता है, कृष्ण की छवि दिखाई पड़ता है। कहते हैं कि दानव दुरात्मा एक, मानव की आत्मा एक, शोषक और खूनी और चोर भी एक, वह कैसे एक है? तो जन जन के शीर्ष पर शोषण का खड़ग अति घोर एक। अर्थात कहीं भी जो दानव है, दुरात्मा है, वो सब एक समान है। मानव की आत्मा है वो भी एक समान है। शोषक किसी को हराने वाले, किसी को शोषक करने वाले और खूनी और चोर भी क्या है, एक है और वह एक समान है। अर्थात सभी को कवि ने एक समान बता रहे हैं, सब एक है, पर उसमें जो सोच होती है, जो थिंकिंग होती है, वही अलग अलग हो जाती है। और इस प्रकार से सभी जनता क्या है, एक है। कहते हैं आगे, दुनिया के हिस्सों में चारों ओर जन जन का युद्ध एक, मस्तक की महिमा व अंतर की ऊष्मा से उठती है ज्वाला अति क्रुद्ध एक। आगे कहते हैं क्या, संग्राम का शोष घोष, यहाँ कहते हैं संग्राम का घोष एक, जीवन संतोष एक, क्रांति का निर्माण का विजय का सेहरा एक, चाहे जिस देश प्रांतपुर का हो, जन Jan Ka chehra ek. चाहे किसी दुनिया का हो, यहाँ कहते हैं बार बार, चाहे किसी कोने का हो, किसी गली का हो या कोई भी प्रजाति का हो, वह क्या है ना, एक समान है, पर उसके अंदर की जो सोचने की कला है, सोचने की जो क्षमता है, सोचने की जो है ना क्षमता है, वह क्या है ना, अलग अलग है। वो क्या है, अलग अलग है। इस प्रकार से जो है ना कवि अपने भाव को यहाँ पर दर्शाए हुए है और बताए हुए है। चलिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो मेरे वीडियो को जो है ना आप सब्सक्राइब नहीं किए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दे और प्लस में बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि कोई भी नया वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए हम मिलते हैं आगे वीडियो में।